चुके हैं। शैलेंद्र सिंह साहब वो शख्स हैं जिन्होंने मुख्तार अंसारी की, आप अगर कहें उल्टी गिनती, walking towards the other side शुरू कर दिया था। पूर्व DSP शैलेंद्र सिंह साहब इस वक्त आपको NEWS18 India की स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं। सिंह साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की तारीख में जब वो शख्स जिसे दहशत का पर्याय कहा जाता था, उसकी मौत की खबर जब आपने सुनी तो आपका पहला रिएक्शन क्या था?
धन्यवाद। स्वाभाविक है, कल जब मुझे ये पता चला तो पहला दिमाग में मेरे ये आया कि जो व्यक्ति जैसा कर्म करता है उसके फल उसको मिलना ही मिलना है। ऊपर वाले के घर देर है, अंधेर नहीं है। जिस भय को इसने लोगों के बीच में व्याप्त करके और अपना आर्थिक साम्राज्य बनाया था, जब वो सब ढहने लगा योगी जी की शक्ति के कारण, तो वो भय अब इसके अंदर कायम हो गया था। और उसी का नतीजा था कि इसको हर समय डर लगता था कि कोई मुझे खाने में जहर दे रहा है, कोई मेरे मेडिकल फैसिलिटीज़ नहीं प्रॉपर मिल रही हैं, और वो डर इतना हावी हो गया कि कल कार्डियक अरेस्ट के कारण इसकी मौत हो गई। तो पहला हमारे दिमाग में यही आया कि आपके कर्म आपके साथ हैं, अच्छा करेंगे अच्छा पाएंगे, बुरा करेंगे बुरा मिलेगा।
शैलेंद्र सिंह साहब, आपने तो वो दौर भी देखा है जब आप खाकी वर्दी में आतंक का या खौफ का अंत करने के लिए तैनात किए जाते हैं, लेकिन उस डर को आपको महसूस करना पड़ता है क्योंकि उस इलाके में कोई आपको किराए का कमरा तक नहीं देता है, सिर्फ इसलिए क्योंकि मुख्तार अंसारी का खौफ है। वो दिन याद है आपको सिंह साहब?
बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। जब मैंने रिज़ाइन किया, सरकारी आवास छोड़ा था, तो एक मुझे किराए का कोई घर भी नहीं देता था। कहीं मिल भी गया तो सवेरे तक उसको धमकी मिल जाती थी और दूसरे दिन मुझे खाली करना पड़ता था। जब मैंने सोचा कि मैं बैंक से लोन लेके और एक कहीं अपना छोटा मोटा आवास बना सकूं, तो बैंक में गया तो उन्होंने कहा आपके पास कोई सर्विस तो है नहीं, पे स्लिप है नहीं, तो मैं आपको लोन नहीं दे सकता। उसके लिए जब मैं प्राइवेट कंपनी में कहीं भी अप्रोच करने लगा कि जॉब मिल जाए तो मैं कुछ कर सकूं, पे स्लिप के आधार पर लोन ले सकूं, तो वहाँ भी धमकियाँ चली जाती थी और मैं नहीं जॉब कर पाता था। तो वो दौर मैंने देखा। भगवान राम का 14 बरस वनवास था, मेरा तो 20 साल हो गया, और किस परिस्थिति में रहा, मेरा परिवार रहा, वो मैं ही जानता था। लेकिन इस पीड़ा को मैं बाहर नहीं आने देता था, केवल इसलिए क्योंकि बहुत से यूथ हमको देखते थे कि शैलेंद्र भैया ने सही काम के लिए स्टैंड लिया है, इनका क्या हश्र होगा। और मैं अपनी पीड़ा को कभी जनता में नहीं आने देता था। और एक पॉजिटिव सोच के लेके, चाहे RTI पे काम किया, चाहे आज किसानों पे काम कर रहा हूँ, ग्रीन एनर्जी पे कर रहा हूँ, देशी गौ संवर्धन पे काम कर रहा हूँ, और एक जनता के बीच में पॉजिटिव सोच लेके गया और लगातार काम करता रहा।
20 साल पहले का जिक्र हो रहा है ना, 2004 का।
और दूसरी का नतीजा है कि आज जी बिल्कुल जी जी।
हाँ शैलेंद्र जी, वो ऐसा दौर था जब मैं चाहती हूं कि NEWS18 India के दर्शकों को शैलेंद्र सिंह जो आज हमारे साथ बैठे हैं वो हमें आज से 20 साल पहले ले चलें।
तो
वो पहली मर्तबा जब आपने वो बंदूक बरामद की थी, वो पहली मर्तबा जब आपको लगा था कि कानून के हाथ लंबे होते हैं और अन्याय नहीं होता है, वो पहली मर्तबा जब आपकी ये जो सोच थी, जिसे मैं गुब्बारा कह सकती हूँ उन दिनों का, वो फूट गया जब आईजी रैंक के अधिकारी से लेकर तमाम बड़े लोग आपके ऊपर ये दबाव डालने लगे कि जो तुम सोच रहे हो वो हो नहीं सकता है।
आप बात सही है। देखिए, उस समय हम लोग, मेरी भी सर्विस ज़्यादा नहीं थी, 9 साढ़े 9 साल की सर्विस थी और एक फील्ड में जज्बा था। एसटीएफ उस समय कायम हुई थी कि बड़े बड़े दुर्दांत अपराधियों को कंट्रोल करना है, उनके लिए एसटीएफ बनी थी। और एसटीएफ में जाने का मतलब होता था 30% एक्स्ट्रा सैलरी भी मिलती थी इसीलिए। और एक बहुत अच्छी टीम थी जो नेशनल नहीं इंटरनेशनल लेवल पर रिकॉग्नाइज़ की जाती थी कि यूपी के एसटीएफ में वो दमखम है। और उस जज्बे के साथ हम लोगों ने एक लाइट मशीन गन रिकवरी की जो न उससे पहले कभी रिकवर हुई न आज तक हुई, सिंगल रिकवरी है लाइट मशीन गन के। लेकिन दुर्भाग्य हम लोगों का कि जिसको हम लोग गुड वर्क समझ रहे थे कि हमारी टीम को आउट ऑफ टर्म प्रमोशन मिलेगा, शाम होते होते वो हमारा बैड वर्क गिना जाने लगा और हमारे लोगों पर ही दबाव पड़ने लगा और 15 दिन बाद मुझे सर्विस छोड़ना पड़ा। तो वो दौर बहुत ही खतरनाक था। और मुझे सबसे बड़ी चिंता इस बात की थी कि जिस एसटीएफ के कारण पब्लिक को भी रहता था सुकून कि चलो एसटीएफ है, एसटीएफ केस देख रही तो न्याय हो जाएगा, उस एसटीएफ की बदनामी हो रही थी। लेकिन आज मुझे खुशी इस बात की है कि उसी एसटीएफ या उसी पुलिस का जलवा फिर से योगी जी ने कायम किया, पुलिस का इकबाल कायम हुआ। आज अपराधी अपनी जान की भीख मांग रहे हैं।
शैलेंद्र जी, आपको लगता है कि वो दौर सच में बहुत खतरनाक था? वो उस दौर में शायद आप एसटीएफ के साथ ना होते और आज अगर होते तो बहुत ही अलहदा होता। मतलब आज की तारीख में अगर वो मशीन गन आपने बरामद कर दी होती तो मामला अलग होता।
बिल्कुल सही बात है। आज हमारे पास अगर समय आज ये वाला दौर होता तो हमारी team out of turn promotion पाती, हम लोग मेडल पाते और एक जनता में भी विश्वास होता है कि बड़े बड़े दुर्दांत अपराधियों को भी 2 मिनट में ठिकाने पर लाया जा सकता है। लेकिन दुर्भाग्य कि उस समय मुलायम जी की सरकार थी, एक छोटी सोच लेके उन लोगों ने मुख्तार जैसे अपराधियों का साथ दिया और उसका खामियाजा भी उनको भोगना पड़ा। उन लोगों को आज सत्ता से बाहर कर दिया जनता ने। मुझे कहा ना, मुझे सबसे बड़ी चिंता थी अपने को जीवित रखना, अपने परिवार को जीवित रखना, रोजी रोटी चलाना और साथ ही साथ जनता में खासकर युवाओं में इस बात का संदेश देना कि नहीं, आप सिस्टम से टकराओगे तो आप फिनिश नहीं हो जाओगे, एक न एक दिन ये सिस्टम सुधरेगा। तो आज मैं कह सकता हूं दावे के साथ कि वो जो लोग देख रहे हैं या पुराने दौर को देखा है उन लोगों ने, आज उनको इस बात पे भरोसा हुआ होगा कि नहीं, सच की जीत होगी। और ये जो शॉर्टकट अपना के लोग चाहे शासन सत्ता में बैठ गए हों, चाहे माफिया बन गए हों, इनका खात्मा होना ही होना है।
शैलेंद्र जी, मुझे आप ये बताएंगे, वो आपने आपने 15 दिन के भीतर ही इस्तीफा दे दिया था, है ना?
ये एक बहुत बड़ा संदेश गया है। जी जी, 15 दिन मुझे लगे थे। 25 जनवरी 2004 को मैंने रिकवरी की थी और 11 फरवरी 2004 को मैं रिज़ाइन किया था।
हाँ।
और मुझे वो घटना बड़ी याद है, मैं एसटीएफ में बैठा हुआ था, बनारस यूनिट क्लोज करके लखनऊ हेडक्वार्टर में बैठा था, और एक व्यक्ति मेरे पास परिवार आया पूरा, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, उसके बैंक क्लर्क था और उसके बच्चे का अपहरण कर लिया था लोगों ने। और हम लोगों ने उस समय उसको भी केस को मैं देख रहा था, अपराधियों ने, इन्हीं लोगों के लोगों ने, और उस केस को मैं देख रहा था।
किन्होंने किन्होंने कर दिया था? अच्छा, हाँ हाँ
लेकिन जब ये केस सब रिकवर हो गया, LMG और ये तूल पकड़ गया मामला, STF को क्लोज करके वापस बुला लिया गया, तो वो केस भी मेरे हाथ से छूट गया।
हाँ।
उस केस में उस गरीब परिवार को समझिए बैंक क्लर्क की कितनी हैसियत होती है, उस समय उसको 5 लाख या 7 लाख 10 लाख जो भी देना पड़ा दे के, और अपने बच्चे को वो लेके वापस आया। और वो परिवार धन्यवाद देने मेरे पास आया था STF कार्यालय में और कहा कि शैलेंद्र जी आप कुछ कर नहीं पाए, लेकिन आपने जितनी जब तक रहे आपने जो तत्परता दिखाई थी वही मेरे लिए बहुत है, और अब हम लोग बनारस छोड़ के जा रहे हैं, उधर कभी नहीं जाएंगे। और मैं बैठे बैठे दिन भर यही सोचता रहा कि जो सरकारी तंत्र, जो हम लोग भर्ती होते हैं तो लोक सेवक बोले जाते हैं, पब्लिक सर्वेंट, हम जनता के टैक्स से अपनी तनख्वाह लेते हैं, उनके लिए समर्पित हैं या रिस्पॉन्सिबल हैं उनके लिए।
हाँ। पर लेकिन शैलेंद्र जी, जो बातें आप कह रहे हैं उस दरमियान ऐसा तो लग नहीं रहा था, ये तो बिल्कुल अलहदा स्टोरी, उल्टी गंगा बह रही थी।
हम कोई पॉलिटिकल पार्टी के एजेंट नहीं है। बिल्कुल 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 नहीं लग रहा था, लेकिन मैं अपनी बात कर रहा था और मुझे इस बात की चिंता थी कि मैं अपने सैलरी को जस्टिफाई नहीं कर पा रहा हूँ, और वही वजह था उस परिवार के जाने के बाद 2 घंटे बाद मैं अपना रेजिग्नेशन भेज दिया था।
वो जो हाँ।